इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
तो अब से थोड़ी देर बाद punjab को नया अपना सीएम मिलने जा रहा है। charanjit singh channi थोड़ी ही देर में राजभवन में शपथ ग्रहण करेंगे और उससे पहले आप देखिए कि तमाम जो यहाँ पर गेस्ट हैं, तमाम कांग्रेस के जो नेता हैं, उनकी गाड़ियों की कतार नजर आ रही है राजभवन के बाहर। और अब से थोड़ी देर के अंदर यहाँ पर ग्यारह बजे शपथ ग्रहण समारोह होना है। राहुल गांधी भी बताया जा रहा है कि शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे। इससे पहले चरणजीत सिंह चन्नी नवजोत सिंह सिद्धू के साथ दोनों एक साथ ही पहुंचे हैं राजभवन में और ये एक खास मौका punjab में है क्योंकि पहली बार पहली बार कोई दलित सिख यहां का सीएम बनने जा रहा है सूबे का, ऐसा पहली बार होगा। और इसकी सबसे बड़ी वजह आपको ये बता दें कि जिस तरह से amarinder singh को जाना पड़ा, उसके बाद कांग्रेस को देखना पड़ा कि आखिरकार वो कौन सा चेहरा हो सकता है जिसका फायदा उनको मिल सकता है आने वाले इलेक्शंस में, क्योंकि करीब बत्तीस परसेंट जो आबादी है punjab में वो दलित समुदाय से आती है। ऐसे में उसी समुदाय का अगर चेहरा सीएम बनता है तो कांग्रेस को लगता है कि उसके लिए एक ट्रम्प कार्ड साबित हो सकता है और साथ ही एक ऐसा चेहरा ना सिर्फ जो दलित है बल्कि वो सिख भी है। तो शपथ के बाद amarinder singh से मुलाकात करने जाएंगे charanjit singh channi, यानी कि जो मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं charanjit singh channi, जो अब से थोड़ी देर पहले पहुंचे हैं राजभवन में, वो शपथ ग्रहण के बाद कांग्रेस के नेता, तो कांग्रेस नेता कुलदीप सिंह ने यह बयान दिया है कि charanjit singh channi शपथ ग्रहण करने के बाद वो पूर्व मुख्यमंत्री amarinder singh से मुलाकात करने जाएंगे, लेकिन फिलहाल अब इंतजार हो रहा है कि कब वो शपथ ग्रहण करेंगे। राहुल गांधी का भी इंतजार है और इसके बाद बताया जा रहा है कि शपथ ग्रहण होने के बाद वो amarinder singh से मुलाकात करने जाएंगे। अभी रुकेंगे एक ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद आपको सीधे लिए चलेंगे चंडीगढ़, जहां पर अब से थोड़ी ही देर में charanjit singh channi शपथ ग्रहण करेंगे और मंत्री पद संभालेंगे, मुख्यमंत्री पद संभालेंगे punjab का।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए India TV YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।